आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जो क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम के प्रयोग से एचसीएफ ज्ञात करें। तीन क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको सामने तीन क्वेश्चन दिख रहा है। तो तीनों क्वेश्चन में से हम तीनों क्वेश्चन को आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो सबसे पहले हम कलम ले लेते हैं और कलम पर यहाँ पर हम आपको बता दें कि पहला जो क्वेश्चन है वो है 135 और 225। तो 135 और 225 में से पहला क्वेश्चन हम आपको 135 नंबर वाला बताते हैं। तो कह रहा है कि ये यहाँ पर आप पहला नंबर क्वेश्चन है, तो सबसे पहले लिख लीजिएगा पहला नंबर एग्जाम में और लिखिएगा हॉल। इस तरीके से आप हॉल लिखिएगा, मुनका दे दीजिएगा। अब क्या करिएगा, 135 और 225 में लिखिएगा चूंकि, ठीक है, चूंकि लिखिएगा, चूंकि का मतलब होता है दो बुनका ऊपर एगो बुनका ऊपर। चूंकि 225 बड़ा है 135, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसके लिए क्या करेंगे, जो छोटका होगा उसी से बड़का में भाग दे, यानी मौसा करेंगे। मौसा करेंगे तो मौसा यहाँ पर आप कर लीजिए। अब बगल में 135 बड़ा यहाँ पर मौसा करिए, यानी महत्तम निकालना है 225 का। आप करिएगा तो एक मरतबे में लग जाएगा 135, क्योंकि दो मरतबे में 270 हो जाता है। पांच में से पांच गया जीरो, बारह में से तीन गया नौ, क्लियर, एक में से गया जीरो। नब्बे से अगर हम 135 में करें उसी तरीके से तो नब्बे इकाई नब्बे, और यहाँ पर बच जाएगा पांच में जीरो गया पांच, तेरह में से नौ गया चार। फिर पैंतालीस से करेंगे नब्बे में, उसी तरीके से हमारा हो जाएगा पैंतालीस दूना नब्बे और कट जाएगा, शेषफल हो गया जीरो। तो यहीं पर हम लिखेंगे, ये जो देख रहे हैं दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस जो बड़का होगा उसी की जगह लिखेंगे एक सौ पैंतीस गुने एक, एक सौ पैंतीस गुने एक और प्लस में नब्बे। तो चलिए यहाँ पर लिखिए, लिखिए इसीलिए दो सौ पच्चीस बराबर एक सौ पैंतीस गुने एक प्लस में नब्बे, ठीक है, इतना आप लिख दीजिएगा। दूसरा का लाइन में क्या करिएगा, यहां पर 225 के बाद 135 जो होगा, यानी बराबर के उस बगल जो होगा 135, उसको ले आइएगा। लिखेंगे 135 बराबर, इसमें 90 गुने एक है तो 90 गुने एक क्या करेंगे, 90 गुने एक प्लस में क्या है 45, तो यहां पर लिख देंगे 45। क्लियर, यहां तक आपका क्लियर है। अब हम क्या करेंगे, यहां पर लिखेंगे बिचला वाला, क्या करेंगे, बिचला वाला को लिखेंगे, ठीक है। ये तो क्लियर हो गया, ये भी क्लियर हो गया। अब यहां पर लिखेंगे नब्बे वाला, तो चलिए अब लिखेंगे नब्बे बराबर, नब्बे बराबर क्या है, पैंतालीस गुने दो है, है ना, तो लिखेंगे पैंतालीस गुने दो प्लस में जीरो। अब क्या लिखेंगे, एक इसमें दो लाइन और लिखना है, वो दो लाइन क्या लिखना है हम आपको बता दें। लिखेंगे चूंकि शेषफल जीरो है, लिखेंगे चूंकि शेषफल बराबर जीरो, अतः क्या करेंगे, लिखेंगे अतः H C F, H C F निकालना था, अतः एच सी एफ बराबर पैंतालीस, यही हमारा आंसर हो गया। तो पहला क्वेश्चन आपको इस तरीके से कुछ बनाना था जो आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा, इसी तरीके से आप एग्जाम में बना कर आइएगा, दो नंबर मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है एक सौ छियानवे और अड़तीस हजार दो सौ बीस। तो देखिए अगला क्वेश्चन जो है हम बनाएंगे एक सौ छियानवे और अड़तीस हजार दो सौ बीस वाला। तो सबसे पहले लिखिएगा हॉल, ठीक है, हॉल लिखने के बाद लिखिएगा चूंकि अड़तीस हजार दो सौ बीस बारह है एक सौ छियानवे से, क्लियर। तो हम क्या करेंगे, इधर एक सौ छियानवे से अड़तीस हजार दो सौ बीस में, सॉरी अड़तीस हजार दो सौ बीस में क्या करेंगे, मौसा करेंगे। एक सौ छियानवे से पहले भाग करेंगे तो एक मरतबे में कटेगा, क्योंकि दो सौ को तो चार सौ जाएगा, एक मरतबे कटेगा एक सौ छियानवे, ठीक है। बारह में से छह गया छह, अठारह में से नौ नहीं यानी कि पैसा दे दिया, सत्रह में से नौ गया आठ, और ई हो जाएगा तीन था तो एक दे दिया पैसा, तो दो में से एक गया एक, एक सौ छियासी। ये दो बार यहाँ पर उतार देंगे। ये देखिए एक सौ छियानवे जो है दो सौ के राउंड में, और यहाँ पर अठारह सौ बासठ है तो दो नमा अठारह नौ सौ नौ मरतबे में लग जाएगा, ठीक है। तो क्या करेंगे, नौ छह चौवन के चार हासिल पांच, नौ नमा इक्यासी, इक्यासी पांच छियासी के छह हाथ में आठ, एक नौ आठ अस्सा एक नौ एक नमा नौ आठ सत्रह, इस तरीके से हो गया। बारह में से चार गया आठ, और ये हो गया पंद्रह में से छह गया नौ, बारह में चार गया आठ, पंद्रह में से छह गया नौ, और ये कितना हो गया, ये जो हो जाएगा आपका पैसा दे दिया ना, पंद्रह में से छह गया नौ, ये कट जाएगा। लेकिन यहां से कुछ मिस्टेक लग रहा है, उस मिस्टेक को हमको देखना है कि क्या मिस्टेक है। बारह में से छह गया छह, सत्रह में से नौ गया आठ, दो में से एक, दो उतार दिए, छह नमा चौवन के चार हाथ में पांच, नहीं छह नमा चौवन के चार हाथ में पांच, और नौ नमा इक्यासी पांच छियासी के छह हाथ में आठ, एक नमा नौ आठ सत्रह, ठीक है। बारह में चार गया आठ, और अभी ठीक है, ठीक है, बारह में चार गया आठ, पंद्रह छह गया नौ, और आठ में सात गया एक, क्लियर। अभी जीरो उतारेंगे, यहाँ पर जीरो तो अभी बाकी है ना था। अब देखिए ये क्या मरतबे कटेगा, ठीक है, आठ में से सात गया तो पंद्रह छः गया नौ, तो इधर आठ में सात गया तो इकतीस हो जाएगा, यहाँ पर इकतीस हो जाएगा, घबराइए नौ सौ अस्सी। अब ये क्या मरतबे कटेगा, तो ये कटेगा छः में से छः पंचे तीस पांच मरतबे में, तो यहाँ पर हम कर देंगे पांच मरतबे में, तो छः पंचे तीस के जीरो हासिल तीन, छः पंचे नौ पंचे पैंतालीस, तीन अड़तालीस का आठ में चार, पाँच एक पंचे पाँच चार नौ, इस तरीके से पूरा कट गया, शेषफल हो गया जीरो। इसमें तो मौसा का कोई काम नहीं हुआ, तो यहां पर लिखेंगे इसीलिए अड़तीस हजार दो सौ बीस बराबर एक सौ छियानवे गुने एक सौ पंचानवे, अब प्लस में कितना हो गया जीरो, कितना हो गया जीरो। ये लाइन यहां तक ले लिखना है, ये लाइन यहां तक ले इधर होना चाहिए, ठीक है, हम घेर दिए हैं। इसका मतलब है लिखेंगे चूंकि चूंकि शेषफल चूंकि शेषफल बराबर जीरो, शेषफल बराबर जीरो, अतः अतः एच सी एफ अतः एच सी एफ बराबर एक सौ छियानवे, यानी कि जीरो रहेगा ना उसका जस्ट शुरुआ का गुना वाला जो होता है एच सी एफ हो जाता है, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो हम आपको दूसरा क्वेश्चन भी बता दिए। अभी हम चलते हैं तीसरा क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन है आठ सौ सड़सठ और दो सौ पचपन। तो इसमें भी क्या करेंगे, सबसे पहले आप एग्जाम में लिखिएगा हॉल, ठीक है, कोई में तीनों में से कोई एक ही देगा, तीनों को तीनों नहीं देता। तो यहां पर लिखेंगे चूंकि आठ सौ सड़सठ बड़ा है दो सौ पचपन से, कितना है बड़ा है, तो यहां पर लिखेंगे दो सौ पचपन से आठ सौ सड़सठ में मौसा करेंगे। करिए, ये लगभग अढ़ाई सौ हो गया, तीन मरतबे में लग जाना चाहिए, अढ़ाई अढ़ाई पाँच सौ सात सौ, तीन मरतबे में करेंगे पांच तिहाई पंद्रह, पांच तिहाई पंद्रह, पांच तिहाई पंद्रह एक सोलह और दो तिहाई छः एक सात, इधर घटाएंगे सात में से पांच गया दो, ठीक है, छह में से छह गया जीरो और आठ में सात गया एक। अभी क्या करेंगे एक सौ दो हो गया, फिर हम एक सौ दो से क्या करेंगे दो सौ पचपन में, दो सौ पचपन में मौसा करेंगे तो दो मरतबे में लगेगा दो सौ चार, कितना हो जाएगा दो सौ चार, पांच में से चार गया एक और पांच में से जीरो गया पांच और दो में से दो गया इकतीस। अब इक्यावन से क्या करेंगे एक सौ दो में उसी तरीके से करेंगे मौसा, इक्यावन दूना एक सौ दो, पूरा के पूरा ये कट गया, कट गया, कट गया। इसका मतलब है कि यही हमारा मौसा है, आंसर इक्यावन आने वाला है। अब क्या करेंगे लिखेंगे इसीलिए आठ सौ सड़सठ, जो बड़का होगा ना पहले उसी बराबर लिखेंगे, आठ सौ सड़सठ बराबर दो सौ पचपन गुने तीन प्लस में एक सौ दो, इतना क्लियर है। अब अगला चलेंगे दो सौ पचपन बराबर एक सौ दो, एक सौ दो गुने दो, ठीक है, और प्लस में इक्यावन। इतना क्लियर है। अब क्या करेंगे, लिखेंगे अगला स्टेप एक सौ दो बराबर एक सौ दो बराबर इक्यावन गुने दो और प्लस में जीरो, जीरो आ गया, वाह। लिखेंगे चूंकि शेषफल बराबर जीरो, तो हम यहां पर लिख देंगे नीचे, नीचे भी लिख सकते हैं, चाहे यहीं पर भी हम लिख देते हैं, अतः नीचे लिख दीजिएगा अतः एच सी एफ बराबर इक्यावन। इस तरीके से हम आपको इसका तीनों क्वेश्चन बना दिए हैं। अगर आपको विश्वास नहीं होता तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये तीसरा क्वेश्चन था, ये दूसरा क्वेश्चन था और ये आपका पहला क्वेश्चन था। आप चाहे तो तीनों का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, पहला क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट, दूसरा क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट और तीसरा क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन भी हम लेकर आएंगे जल्द ही। आप इस तरह के वीडियो देखना चाहते हैं तो जल्द से जल्द इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।